हेट स्पीच मामले में आजम खान को बड़ा झटका लगा है। बता दें कि 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान आजम खान पर हेट स्पीच देने का आरोप लगा था। रामपुर की अदालत ने कुछ समय पहले उनको दो साल की सजा सुनाई थी और आज इस मामले में आजम खान को एक बड़ा झटका लगा है, क्योंकि कोर्ट ने दो साल की सजा बरकरार रखी है और जो अपील आजम खान ने की थी उसे कोर्ट ने खारिज कर दिया है। तो रामपुर की एमपी-एमएलए कोर्ट ने मंगलवार को चार्जशीट के खिलाफ लगाई गई आजम खान की अपील को खारिज कर दिया है। rampur police के चार्जशीट के आधार पर एमपी-एमएलए कोर्ट ने उनको दो साल की सजा सुनाई थी, साथ ही दो हजार रुपए जुर्माना भी लगाया था। इस सजा के खिलाफ आजम खान ने एमपी-एमएलए कोर्ट में अर्जी दाखिल की थी, जिसको लेकर अभियोजन अधिकारी शिव प्रकाश पांडे ने बताया कि 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान आजम खान ने धमोरा इलाके में भाषण दिया था। उस समय रामपुर के DM Anjaneya Kumar Singh returning officer की भूमिका में थे। अपने भाषण में आजम खान ने आंजनेय सिंह के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की थी। साथ ही उन्होंने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर भी निशाना साधा था। इस मामले को लेकर आजम खान के खिलाफ हेट स्पीच का मुकदमा दर्ज हुआ था। बता दें कि आजम खान, उनकी पत्नी तंजीन फातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में जेल की सजा काट रहे हैं। आजम खान सीतापुर जेल में तो अब्दुल्ला आजम हरदोई जेल में बंद है, वहीं तंजीन फातिमा को rampur जेल में रखा गया है। 2019 लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी बसपा के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ रही थी। इस दौरान आजम खान की हेट स्पीच से जुड़ा एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसके बाद तत्कालीन एडीओ पंचायत अनिल कुमार ने आजम खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। ऐसे में इस पूरे मामले पर आजम खान को आज सबसे बड़ा झटका लगा है और उनकी दो साल की सजा को कोर्ट ने बरकरार रखा है।